Hello everyone, welcome to iQuanta. आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, प्रिपरेशन भी आपकी काफी बेहतर चल रही होगी और सारे सेक्शंस को अच्छे तरीके से आप मैनेज करके रखे होंगे, चाहे वो आपका VARC हो, रीजनिंग हो, Quant हो, और जीके भी उतना ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका भी रोल काफी ज्यादा मायने रखता है आपके आने वाले एग्जाम्स में। ठीक है, चाहे वो XAT हो, CMAT हो, TISSNET या IIFT में भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस आपके GTPI में भी आ सकते हैं जो हम करंट अफेयर में डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो इसी को ध्यान में रखते हुए सितंबर मंथ का हमने कवर कर लिया था पार्ट वन पार्ट टू में, तो अब अक्टूबर की बारी है, आज लास्ट डे है, तो हम पार्ट वन में कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं। उसके बाद आने वाले एक दो दिन में मैं पार्ट टू भी दे दूंगा आपको, जो पूरा मंथ का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस आपके कवर हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वो कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। इसमें मेनली जीके वाले ही आपके रहेंगे, कुछ बिजनेस से रिलेटेड भी क्वेश्चन, जैसे आपका बिजनेस से एग्जाम की प्रिपरेशन है, आपकी कंपनी से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, मैनेजमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, तो इसमें भी कभी-कभी जीके के फॉर्म में क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। तो उसका भी एक मैं सोच रहा हूं एक आपका अच्छा सा वीडियो और उसमें लॉट्स ऑफ क्वेश्चंस हम कवर करेंगे जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। खैर, ये टिपिकल करंट अफेयर के क्वेश्चंस इस तरीके से आएंगे जो अभी हाल ही में चर्चा रहा। Veerangana Durgavati tiger reserve recently आपका ऐड हुआ है total number of tiger reserves में, जो कि मध्य प्रदेश में ये आपका घोषित किया गया है। तो Madhya Pradesh has designated the Veerangana Durgavati tiger reserve as its seventh. Madhya Pradesh का तो सेवन टाइगर रिजर्व है, ठीक है। How many tiger reserve do India currently have? तो दो तरीके से क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा सकता है। एक तो स्टैटिक का यहाँ पे क्वेश्चन बन रहा है कि देश में कितने आपके टाइगर रिजर्व्स हैं, उसके बाद यहाँ पे करंट अफेयर का भी क्वेश्चन बन रहा है कि अभी हाल ही में वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व कहाँ पे आपका फाइनल किया गया है, ठीक है। या फिर आपसे पूछ सकते हैं कि सेवंथ, अभी तक टोटल सिक्स टाइगर रिजर्व थे, तो अब सेवंथ कौन सा मध्य प्रदेश का हाल ही में बना है। तो दो तीन तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। तो ये तो हमें पता चल गया सेवंथ टाइगर रिजर्व है। इंडिया में अब टोटल कितने टाइगर रिजर्व हो चुके हैं, तो ये यहाँ पे अच्छा क्वेश्चन बन रहा है, 52, 54, 56 या 51। तो ध्यान में रखिएगा option number B 54 tiger reserve, ठीक है। इसके पहले अभी तक 53 थे, जो गुरु घासीदास था आपका, ठीक है, जो छत्तीसगढ़ में हुआ करता था। तो अभी इसके पहले पूछते थे, रिसेंटली का अक्सर क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है, जो भी न्यूली ऐड हुआ हो, तो ये भी ध्यान में रखना है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन आपका यहाँ पे बन गया। थोड़ा इसके बारे में और आपको इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। यहाँ पे सेवन टाइगर रिजर्व है, ये हमने देख लिया। बाकी के वो सिक्स कौन से हैं, तो एक आपका कान्हा हो गया, बांधवगढ़ हो गया, पन्ना, पेंच, संजय दुबरी और सतपुड़ा, ये छह है आपके ऑलरेडी जो थे। अब सातवां आपका वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व हो चुके हैं। और ये टोटल कितना हो गए देश में, 54 टाइगर रिजर्व हो चुके हैं। टाइगर रिजर्व का अलग से वीडियो वगैरह भी आपका करवाया हूं, अदर्स प्लेटफॉर्म पे नहीं होगा तो वीडियो वगैरह का लिंक दे दूंगा, अगर आपको जरूरत होगी तो कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और क्वेश्चन है चीफ गेस्ट। इस बार ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी को चीफ गेस्ट के रूप में जो बाइडन जी को इनवाइट किया गया है। मोदी जी जी ट्वेंटी में आए थे जो बाइडन, तो गले लगा के बोल दिए कि आइएगा इस बार अलग से आपसे बातचीत होगी, यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जी ट्वेंटी में तो उतना समय नहीं दे पाऊंगा, तो पूरा इनवाइट कर दिया इस बार के छब्बीस जनवरी पे, ठीक है। तो क्वेश्चन यहाँ पे तो ठीक है जो बाइडन आ रहे हैं, लेकिन पिछड़ा भी आपसे पूछ लेता है एग्जाम में। अक्सर बहुत सारे एग्जाम में ऐसा होता है कि हम करंट अफेयर उसी साल का तैयार किए, आने वाले साल में अपकमिंग में कौन होने वाला, चाहे जो इवेंट हो, स्पोर्ट्स हो या कोई भी चीज हो, कभी-कभी पीछे चले जाते हैं, अवार्ड में भी पीछे चले जाते हैं। इस बार हम लोग ट्वेंटी थ्री का याद करके जाने वाले हैं आपके किसमें, जैसे नोबेल पुरस्कार वगैरह हो गया, ठीक है, नोबेल प्राइज विनर्स वगैरह ट्वेंटी टू का पूछ लेगा, क्या कर लोगे, तो कभी-कभी कुछ कुछ का आ जाता है। तो ऐसे टॉपिक्स को हमें बाईस तेईस का भी ध्यान में रखना होगा, ठीक है। कभी भी कोई आ जाए तो एलिमिनेट करके हम आंसर निकाल दें। तो यहाँ पे यही है, US president Joe Biden has invited India's prime minister Shri Narendra Modi ji to be the chief guest of the at the Republic Day in twenty twenty four. तो which country's president had been invited for the Republic Day twenty twenty three, यानी दो हज़ार तेईस में किस देश के राष्ट्रपति आए थे, तो आपको तो याद ही होगा, पूरा सत्कार किया गया उनका, और वो प्रेसिडेंट थे आपके इजिप्ट के, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका बन सकता है, पूरे चांसेस हैं। तो इनके बारे में भी ज्यादा कुछ जानकारी नहीं लेंगे, बस फैक्ट हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। बराक ओबामा भी देखिए दो हज़ार पंद्रह में आए थे, ठीक है, दो हज़ार तेईस में इनको इनवाइट किया गया है, उन्होंने एक्सेप्ट वगैरह कर लिया है। और जो यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में कौन थे आपके, अब्दुल फतेह एल सिसी थे, ठीक है, इजिप्ट के आपके क्या थे, राष्ट्रपति थे। तो ये आए थे, तो इनका भी या, या तो प्रेसिडेंट का नाम ऐसे नहीं पूछेंगे किस देश के थे, बस इतना याद रखना आपको, इजिप्ट बस यही हमारे काम की चीज है, ठीक है। आ गया देखिए ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का नोबेल पुरस्कार, नोबेल प्राइज अभी हाल ही में अनाउंस किया गया है। हर एक क्षेत्र में, चाहे मेडिसिन हो, चाहे फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, पीस हो, सारी चीजें का पूरा लिस्ट आ गई है, उसका वीडियो भी बना दिया हूं, तो आपको भी नहीं होगा तो एक सेपरेट वीडियो बना के दे दूंगा। बाईस तेईस दोनों का रहेगा, ठीक है ना, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। या मुझे लगता है पेड ग्रुप वगैरह में मैं पीडीएफ वगैरह भेज दिया हूँ, वीडियो भी एक बना दूंगा, थोड़ा बात हो जाएगी, उसमें चर्चा हो जाएगी। तो who were jointly awarded the twenty twenty three Nobel Prize in physiology या मेडिसिन के क्षेत्र में दिया गया है Nobel Prize for their work on messenger RNA में काफी टेक्नोलॉजी जो है उसमें इन्होंने एक दान दिया, और ये योगदान इनका जो वैक्सीन वगैरह आपकी कोविड वगैरह की बनी थी उसमें भी काफी काम आया। तो किनको चुना गया, तो आपको ध्यान में रखना होगा। चार ऑप्शंस आपके सामने इसी तरीके से आएंगे और सही जवाब आप किसको करके आएंगे, Katalin Kariko and Drew Weissman को, ठीक है, फिजियोलॉजी मेडिसिन में इनको दिया गया है ये अवार्ड, ठीक है। चलिए, तो this is all about, इनके बारे में सारी जानकारी है, बहुत कुछ हमें डीप में नहीं जाना। खैर आप पढ़ना चाहते हैं तो पीडीएफ वगैरह दे दूंगा तो अच्छे से उसमें पढ़ लेना। कोविड नाइनटीन वैक्सीन में काफी अहम रोल इन्होंने प्ले किया अपने इस खोज से, अपने इस इन्वेंशन से, ठीक है। तो बस यही सारी जानकारी है, ठीक है। यहाँ पे उनके बारे में दिया हुआ है क्या क्या किए इन्होंने। तो contribution led to the rapid development of vaccine during the COVID nineteen pandemic, ठीक है। तो ये सब आप पढ़ लेंगे तो थोड़ा एक आपका व्यू बना रहेगा, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। और इनका जो योगदान वगैरह, received multiple awards for their research, ठीक है, कई सारे पुरस्कार ऑलरेडी पा जाता है इंसान, तो फिर वो धीरे धीरे आगे ही बढ़ता है, आगे ही नाम उसका रिकमेंड किया जाता है। तो स्टार्टिंग में कई सारे कई सारे पुरस्कार इन्होंने पाए हैं और फाइनली इनको नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया, ठीक है। और 10 दिसंबर को दिया जाता है anniversary of the Alfred Nobel who establish Nobel Prize on his bill, ठीक है। तो ये सब हमारा स्टैटिक का क्वेश्चन हो जाता है। अगला क्वेश्चन स्टैटिक में ही जाएगा, है तो भी करंट अफेयर में ही, लेकिन काफी समय से इसका सर्वे वगैरह चल रहा था, हो या ना हो। तो what is the largest caste group in Bihar according to the caste based survey finding. अभी हाल ही में कास्ट बेस्ड सर्वे कराया गया, इसके पहले तो यही देखा जाता था हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई कितने हैं अपने देश में। अब देखो राजनीति उस स्तर तक पहुंच गई कि अब जात में भी सर्वे वगैरह होने लगे हैं, ठीक है। तो बिहार गवर्नमेंट ने करा लिया है कि भैया चुनाव आ रहा है और राजनीति तो हमें इसी की करनी है, क्योंकि शिक्षा और हेल्थ इन सब पे तो हमें विकास करना नहीं चाहिए, हमारे लिए सबसे बड़ा जड़ है। तो अभी हाल ही में कास्ट बेस्ड सर्वे कराया गया, तो कौन सा कास्ट सबसे ज्यादा रहा, ठीक है। तो schedule caste, backward caste, extremely backward caste, EBC वगैरह भी चलता है आपके बिहार में, ठीक है। तो जनरल कास्ट, तो ध्यान रखिएगा ईबीसी सबसे ज्यादा अगर देखा जाए तो सर्वे में सबसे ज्यादा परसेंटेज इन्हीं का रहा, 63% के आसपास टोटल जोड़ जाड़ के। तो यही सब है। तो एक बड़ा अच्छा मीम भी था, आपको जानना चाहिए। तो अब ये सब सर्वे आ गया है ना, तो बिहार में क्या राजनीति होने लगी है कि भैया हम ये ईबीसी वाले कहेंगे अरे हम सबसे ज्यादा हैं, हमारा राज होगा। बैकवर्ड वाले कर, बैकवर्ड वाले कहेंगे कि अरे हमारा सबसे ज्यादा परसेंटेज है कुछ क्षेत्र में, अब हम राज करेंगे। तो कोई उसमें से बोलता है कि अरे बबुआ अब बहुत हो गया इस सब के लिए, इस सब के चक्कर में पड़ के चलो गुजरात में दिल्ली में तुम्हें वो पीटना है, पत्थर पीटना है, लोहा पीटना है, यही सब करना है। तो मैक्सिमम बेरोजगारी ही है, देख ही रहे हो, इसी के नाम पे आपसे वोट मांगे जाते हैं। तो पढ़ाई लिखाई, लिटरेसी, ये सब पूरी स्थिति खराब ही है बिहार की। तो इंसान जॉब के लिए जाएगा ही, तो आपको काम करना है पेट पालने के लिए। ये तो अपना चुनाव में अपना हाथ फैला के ले लेंगे, हाथ जोड़ के ले लेंगे भैया हम ही को वोट देना, हम आपके लिए भला करेंगे। तो आपको भी लगेगा अरे यादव समाज है, ये समाज है, ये जात है, ये हमारे लिए बड़ा भला करेगा। आज तक कुछ हुआ? कुछ नहीं हुआ, वैसे ही सब चल रहा है। तो अंत में आपको काम वही करना है। अगर आप पढ़ लिख लेंगे तो अच्छी जॉब मिल जाएगी, नहीं तो ही लोहा पीटना है या फिर वही मजदूरी करना है। तो ठीक है, तो उस इंसान ने भी सही बात कही, इन सब चक्करों में क्या पढ़ो, चलो गुजरात और दिल्ली जल्दी निकलो, वहां लोहा पीटना, पेट पालना, बच्चे का पढ़ाई लिखाई करना है। तो ये सारी चीजें होती हैं। खैर हमें यहाँ जानकारी लेना है, ईबीसी सबसे ज्यादा बड़ा ग्रुप है।
What is the final destination of Aditya L one journey? Chandrayaan, Aditya L one, इन सब के बारे में काफी चर्चा रहा है, काफी क्वेश्चंस आने वाले हैं आपके एग्जाम में। काफी क्वेश्चन नहीं तो दस पंद्रह अगर आएंगे तो दस पंद्रह उसी पे नहीं रहेंगे, लेकिन एक दो क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। चंद्रयान का फिक्स समझिए, आदित्य एल वन का फिक्स समझिए, या तो दूरी का पूछ लेंगे, या कब लॉन्च हुआ, ठीक है, चंद्रयान कब चंद्रमा पर उतरा, ये सब क्वेश्चन आपके लिए आगे आने वाले एग्जाम में भाई साहब बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना है। तो इसका क्या है डेस्टिनेशन एल वन क्या था, लैग्रेंज पॉइंट एल वन, ठीक है। सन अर्थ की जो फिफ्टीन मिलियन की किलोमीटर की दूरी है, तो डेढ़ मिलियन किलोमीटर पे ये रह के पूरा क्या करेगा, रिसर्च वगैरह करेगा, पूरा आपको सारा संदेश वगैरह भेजेगा, क्या स्थिति कैसे क्या, तो उसके बारे में हमें स्टडी करने में काफी हेल्पफुल होगा सन के बारे में, ठीक है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे है, लॉन्च डेट वगैरह भी इसका यहाँ पे दिया होगा ना, कब अभी सितंबर में हुआ था, हाँ, तो ये भी डेट वगैरह आप ध्यान में रखिएगा। फाइनली इसरो ने किया, ये भी ध्यान में रखना है। अब तो हम धीरे धीरे मार्स पे पहुंचने वाले हैं, स्पेस स्टेशन खोलने वाले हैं, तो काफी हमारी महत्वाकांक्षा भी काफी बढ़ गई है, ठीक है। सितंबर टू को लॉन्च हुआ था, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और आई टू you to, जी हाँ, चार देशों का एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक प्लेटफॉर्म बनाया गया है। I two U two is working on a joint space venture to tackle environmental issues and climate change, ठीक है ना। इसी पर्पस के लिए ये चार देशों का एक वो बना है, ठीक है, प्लेटफॉर्म बनाया गया है कि हम क्लाइमेट जो इन्वायरमेंटल चेंजेज हो रहे हैं, इश्यूज आ रहे हैं, उन पे हम काम करेंगे। तो which country is not part of I two U two, ठीक है, यानी दो कंट्री ऐसी हैं जो आई से शुरू होती हैं, दो कंट्री ऐसी हैं जो यू से शुरू होती हैं। इस आई टू you to में फोर कंट्रीज हैं, तो ये आपको बताना होगा, ठीक है। तो चारों कंट्रीज का नाम आपको याद रखना होगा, ठीक है। तो यूएसए, यूएई, इंडिया या फिर इराक, तो आप कहोगे right answer of the question is Iraq, ठीक है। यहाँ पे आप चारों देश का नाम भी देख सकते हो, इसराइल है, इंडिया है, यूएई है और यूएस, यानी इराक नहीं था, तो सही जवाब वही हो जाएगा, ठीक है। यही आपसे पूछा जा रहा है। तो मीटिंग वगैरह इसका हुआ आपका OCTOBER 21 में ये फाउंड किया गया था। ये भी स्टैटिक में जा सकते हैं, लेकिन इतना आपसे गहराई में नहीं जाएंगे, टेंशन नहीं लेना, बस वही आपको याद रखना। किन किन मुद्दों पे ये बातचीत करेंगे, water, energy, transportation, space, health और फूड सिक्योरिटी जैसे मुद्दों पे इनकी बात होती है। और इसी पे ये भाई जो जो दिक्कतें हैं, इन सब हर देश में परेशानी है, तो इसको कैसे टैकल करना है, कैसे इसको बेहतर बनाना है, इन सब चीजों पे ये अपना एजेंडा बनाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा जाए अगले बात की तरफ। क्वेश्चन आ गया है यहाँ पे फिजिक्स का, ठीक है। अभी इसके पहले मेडिसिन का हमने देखा, फिजियोलॉजी, अब मेडिसिन के क्षेत्र में तो ये पूरा आपको क्या करना होगा, एक लिस्ट बना के देखना होगा दो तीन बार, और देखते होंगे हर एक अवार्ड में दो तीन नाम होते हैं, और नाम इतने प्यारे प्यारे होते हैं तुरंत तो आपको याद नहीं होगा, ठीक है। अपने घर परिवार के वाले रहे, <laughs> रमेश महेश दिनेश या सावित्री महेश्वरी, इस टाइप तो आप याद भी कर सकते हैं, तो ठीक है, नाम इतने ऐसे ऐसे रहेंगे तो आपको दिक्कत होगी। तो यहाँ पे रटने की भी बात नहीं है, ज्यादा समय इसमें भी हमें बर्बाद करने की जरूरत नहीं, बस इतना देख लो कि हम एलिमिनेट कर ले जाए, हाँ लगे कि हाँ ये नहीं है, ऐसा भी ना लगे कि लास्ट ईयर वाले को ही उठा कर रख दिए कि पीटर थे दोनों साल तो पीटर पीटर याद कर लिए, पता चला कि अब कंफ्यूज हो गए कौन सा पीटर है, ठीक है। तो यही हमें ध्यान देना होगा, बस हमें ऐसे लिंक बना लेना है, ऐसे याद कर लेना है कि बस हमारा आंसर आ जाए, बस यही हमारा कोशिश होगा। तो यहाँ पे फिजिक्स के क्षेत्र में पूछा जा रहा है किसको दिया गया, who were awarded the 2023 physics Nobel Prize for their experimental method involving attosecond pulses of light. इन क्षेत्र पे इन्होंने काम किया और फाइनली विनर कौन रहा? Pierre Agostini, Ferenc Krausz and Annie Louis, क्या नाम है, लुई हायर, ठीक है। देख रहे हो भाई साहब हमारा ये हाल है, आपका भी वही हाल होगा अगर उतनी अच्छी तरीके से नहीं देख पा रहे होंगे, समझ पा रहे होंगे। तो अब इनको हम याद करें, ये भी हमारी एक बहुत बड़ी महानता होगी। तो याद करने की अब उतना जरूरत नहीं, लेकिन हाँ कुछ लोग एक दो बार पढ़ेंगे याद हो जाता है, कुछ लोग दो तीन बार पढ़ेंगे शायद एलिमिनेट कर ले जाएंगे। वो आपके ऊपर किस तरीके से मैनेज करके हमारा फाइनल जो गोल होगा वो आंसर को निकालना होगा, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए, बहुत सारे रिसर्च किए और फाइनली इनको क्या किया गया, नवाजा गया नोबेल पुरस्कार, देश दुनिया का सबसे बड़ा पुरस्कार, किस लिए? Exploring the behaviour of electrons inside atoms and molecules, ठीक है। मैं एक आपको लिस्ट दूंगा, ये पीडीएफ शायद आपके पास गई हो जरूर, I think मैंने भेजा है, नहीं भेजा होगा तो वीडियो ही सीधा बना दूंगा, तो पूरा उसमें ये भी दिया गया। कभी-कभी पूछ लेते हैं किस क्षेत्र में पाए या फिजिक्स में, केमिस्ट्री में किस के रिसर्च के लिए या कौन सा योगदान दिया उन्होंने जिसको इनको दिया गया, तो ये भी आपको जानना जरूरी है भाई साहब। कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन परीक्षा क्या किया जा सकता है। तीनों लोग यही हैं जिनको दिया गया, इस अवार्ड से सम्मानित किया गया और डिजर्व भी करते हैं भाई। चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं, ज्यादा वक्त नहीं जाया करेंगे। Then question is, what is the main objective of the PM SVANidhi scheme? PM SVANidhi scheme आपके गवर्नमेंट की, सेंट्रल गवर्नमेंट की जो इंपॉर्टेंट स्कीम वगैरह है उनको भी हमें देख लेना चाहिए, कब स्टार्ट हुआ, what is the main objective, ये सभी भी क्वेश्चन वगैरह पूछ लेते हैं, ठीक है। तो क्या है, to provide housing to street vendors, यानी क्या घर वगैरह <laughs> दिया जा रहा है उनको, बस ठेला लगाने की जगह दे दिया जाए, यही हमारे लिए बहुत बड़ी बात होगी उनके लिए, ठीक है। अक्सर देखते हो पुलिस आ गई या कोई कमेटी वाले आ गए या फिर म्यूनसिपैलिटीज वाले आ गए, बेचारे ढंग से तो खड़े होने देते नहीं, पैसा उनसे अलग से ऐंठते रहते हैं, पाँच सौ रुपया दे, हजार रुपया दे तब तू लगा, तो ठीक है, तो घर बनवा देंगे तो, तो भाई ऐसा तो अभी तो मुझे नहीं लगता कि <laughs> चालीस पचास सालों में, सैकड़ों सालों में ऐसे होने वाला, ये हमेशा से बेचारे दबाए गए, दबाए जाएंगे गरीब लोग, ठीक है। इतिहास रहा है बहुत पुराना।
To offer free health care to street vendors, हे राम, ऐसा हो सकता है क्या ऐसे देश में? <laughs> ठीक है, तो हेल्थ केयर क्या ऐसा हो सकता है? तो मुझे लगता आप तो दोनों खटाखट खटाखट हटा दोगे, ठीक है। अगला हो गया आपका to promote street vending as a career option. क्या street vending as a career option वो प्रमोट करेंगे? अच्छी बात है, कुछ कुछ लग रहा है। या to provide collateral free working capital loans to street vendor. जी हाँ, यही है आपका पीएम स्वनिधि योजना। इसमें पचास हजार तक के लोन वगैरह दिलाए जाएँगे आपको, उसमें सब्सिडी वगैरह सारी चीजें मिलेंगी, जिसकी वजह से आप ठेला वगैरह अपना स्ट्रीट वेंडिंग में जो भी आप जो भी सारी चीजें आती हैं उसको आगे प्रोसीड कर सकते हो। तो ये चलो ठीक है, बहुत अच्छी एटलीस्ट गवर्नमेंट ने सोचा, इसके लिए उसको तहे दिल से शुक्रिया, कम से कम गरीबों के लिए कुछ बेहतर कर रहे हैं, ठीक है, जो अपना जीवन यापन अच्छे तरीके से निभा सके, एटलीस्ट आत्मनिर्भर भारत। <laughs> ठीक है, तो किसने किया वह? Ministry of Housing and Urban Affairs aims to formalize the street vending sector and create opportunities for economic growth. ठीक है, बहुत बड़ा रोल है अनऑर्गेनाइज सेक्टर का, बहुत बड़ा रोल है यहाँ पे। अगर इन सबको प्रमोट किया गया तो काफी बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं आपकी इकोनॉमी में उठाने में। ठीक है, पचास lakh street vendors across the nation, इन्हीं को पूरा देखा, देख रहे हैं कितनी यहाँ पे जनसंख्या है, पचास लाख। अगर इनको अच्छे तरीके से प्रमोट करा दे, लोन वगैरह दे दें, ठीक है, थोड़ा अच्छे से देख, अब भाई पैसे ही नहीं रहते, देखते हो लोग अपना छोटा सा चाय का ठेला लगा के और उसी पे बस केतली रख के कर रहे हैं। थोड़ा और उनको पैसा अगर पचास हजार चालीस हजार मिल जाए तो उसको और अच्छा सेटअप वगैरह लगा के कर दें, आपको भी अच्छा लगेगा ना, हाइजीनिक नहीं लगेगा, आप भी चाय पियोगे, खाओ पियोगे, पकौड़ा क्या पता चाय की जगह पकौड़ा भी आपको देने लगे तो आपको दो जगह ना जाने पड़े, ठीक है। और गवर्नमेंट का तो फाइनली यही है कि पकौड़ा बेचने वाला भी देखो रोजगार नहीं रहेगा, बेरोजगार नहीं रहेगा, आत्मनिर्भर ही रहेगा, तो ये भी बहुत अच्छी बात है। तो मोदी जी ने ये सब सारी चीजें सोची और उन्होंने pushed for the expansion of the scheme leading to revise target. क्या है इसके अंदर? The scheme launched on एक जून 2020 offers collateral free working capital loans up to पचास हजार, fifty thousand of rupees to urban street vendors. ठीक है, तो ये बहुत बढ़िया बात, बहुत अच्छी पहल, thank you Modi ji. चलिए आगे बढ़ते हैं। Karma Puja, Karma Puja was celebrated on which state? किस स्टेट में कर्म पूजा नामक त्योहार मनाया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है? स्टैटिक का भी चला गया, ठीक है, फेस्टिवल्स हो गए, फोक डांसेस हो गए, क्लासिकल डांसेस हो गए, ये भी नजर में आपको रखने रहना चाहिए। मैं द फॉलोइंग पूछ लेंगे या वैसे उठा के सिंपल सा पूछ लिए, कथकली कहाँ से है, कुचिपुड़ी कहाँ से है, चिकान कहाँ का है, तो ये सब आपको ध्यान में रखना होगा। तो कर्म पूजा कहाँ का है? आसाम, मणिपुर, त्रिपुरा, झारखंड, कहाँ का लग रहा है आपको? झारखंड का लगना चाहिए, ठीक है ना, वही सही जवाब होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट इज, तो यही सारी बातें हैं। कर्म पूजा थोड़ा अंदर में भी उतना ज्यादा आपको लिखना तो है नहीं यूपीएससी की तरह। तो किस लिए है मेनली हार्वेस्टिंग, जब आपकी कटाई बुनाई होती है, आपकी फसल वगैरह की जब कटाई होती है ना, तो उसमें भगवान को चढ़ाया जाता है। अक्सर आप देखेंगे गांव वगैरह दादा बाबा से पूछेंगे या मम्मी पापा से पूछेंगे, आगे आने वाली जनरेशन शायद अब न जाने। <laughs> तो जब कटाई वगैरह होती है ना, जब पूरी फसल बोई जाती है, तो भगवान को ट्रिब्यूट दिया, मतलब चढ़ाया जाता है उनको कि लीजिए आपके आशीर्वाद से, पुण्य प्रताप से आपके हुआ है, तो अब आप पहले आप ग्रहण करें। फिर उसका क्या किया जाता है, घर में उसकी जैसे धान हुआ है तो फिर चावल उसका बनेगा, गेहूं हुआ है तब आटा पीस के आएगा। तो ये सब कल्चर है, ठीक है। तो वही सब यहाँ पे झारखंड में किया जाता है। Milk rice beer is the place in the middle of the place, मतलब इस तरीके से पूरा उनका कल्चरल एक्टिविटी के थ्रू इस कार्यक्रम को किया जाता है। तो Jharkhand is the right answer, ये आपको ध्यान में रखना है। फर्स्ट वर्ल्ड हार्ट डे कब मनाया गया भाई साहब? तो यहाँ पे दोनों चीजें, स्टैटिक का भी देखिए चला गया पीछे आपसे, तो फिर कब मनाया जाता है हर एक साल, तो उसको भी देखेंगे, इसको भी जानेंगे। तो पहली बार, सबसे पहली बार मनाया गया 1999 में, शायद आपका जन्म हो चुका रहा हो या कुछ लोग का नहीं भी हुआ रहा होगा। तो this is the right answer. 1999 में सबसे पहले सेलिब्रेट किया गया और हर साल भी पूछ लेते हैं कब मनाया जाता है, तो 29 सितंबर को, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर को हर साल ऑब्जर्व किया जाता है, ठीक है। तो इसके लिए यही है कि ध्यान रखें अपना। आज के समय देख रहे हैं काफी भारी संख्या में थर्टीज फोर्टीज के बीच में हार्ट अटैक लोगों को आ रहे हैं, क्या कारण है उसके भी देखो, जिम में कितने लोग चलते चलते गिर जा रहे हैं, नाच गा रहे हैं, आज के समय गरबा में कितनी केसेस सुनने को मिला, ठीक है। तो वही है, लोगों का खान पान, टेंशन, डिप्रेशन, ज्यादा से ज्यादा स्ट्रेस लेना, तो इन सब चीजों को भी थोड़ा आप रिलैक्स रहिए, जो होगा होगा, कर्म करते रहो, फल की चिंता मत करो, कितनी बार कहें, यही दुनिया का सबसे बड़ा सच भी है, ठीक है। वहां देखिए आपके कृष्ण भगवान चले गए, चले गए कह के, गीता का सबसे बड़ा यही धर्म है, ठीक है, यही सबसे बड़ा क्रक्स है, ठीक है। कर्म करते रहो, फल की चिंता ना करो, ये बात जिसने रख ली तो वो एकदम रिलैक्स से, कोई दिक्कत नहीं, जो होना हो भाई, हर चीजें डिसाइड है एक तरीके से कहा जाता है सारी चीजें, ठीक है, कि आपका कहा जाता है कि मेहनत से तो चलो ठीक है, भाग भी बदल जाता है, तो मेहनत बस करो, बात खत्म करो, बदलना होगा बदलेगा, नहीं बदलना होगा संघर्ष करना होगा करना होगा, लेकिन हाँ मेहनत कभी जाया नहीं जाती, ये भी विधि का विधान। आप अगर मेहनत किए हो, अच्छे तरीके से किए हो, सही दिशा में किए हो, तो उसका आपको फल मिलेगा, थोड़ा देर सवेर ही सही, थोड़ा धीरे धीरे ही सही, लेकिन आप एकाएक उठने वाला तो धड़ाम गिरा है ना। अक्सर देखोगे रातों रात अडानी जी का शेयर का दाम बढ़ गया, रातों रात दुनिया के सबसे धनी आदमी बन गए, दो दिन बाद सामने आ गया खटाक डाउन। लेकिन जो धीरे धीरे पेस में बढ़ता है देखो स्टैब्लिश रहेगा, आसपास थोड़ा बहुत फ्लैक्चुएशन होगा, तो वो हमेशा से देखा गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाएं इसी बात पे और मैं स्वामीनाथन की तरफ आ जाएं।
हमारे यहाँ की father of green revolution in India, the pioneer of India's green revolution, अभी हाल ही में उनका निधन हो गया। Where did he win the world food prize? उनको वर्ल्ड फूड प्राइज से सम्मानित किया गया था, तो किस वर्ष किया गया था? ये भी स्टैटिक पार्ट आपका चला गया और जाएगा कहां पे सही जवाब? 1987 में। किस वर्ष? 1987 में भी ध्यान में रखिएगा। तो दो तीन क्वेश्चन इनसे रिलेटेड बन जाते हैं आपके। पद्म विभूषण से इनको सम्मानित किया 89 में, पद्म भूषण मिला, बस भारत रत्न से चूक गए। ठीक है, खैर डिजर्व करते थे उसके लिए भी, रत्न तो थे ही। ठीक है, तो फर्स्ट वर्ल्ड फूड प्राइज था जो कि 1987 में इनको दिया गया। उसके बाद इन्होंने सेटअप किया M S Swaminathan research foundation, कहां पे? चेन्नई में। ठीक है, उसको बढ़ावा देने के लिए। ये सब इनके बारे में इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, लेकिन जानने में क्या जाता है, क्या पता परीक्षा है, पर की इच्छा है। तो which organisation handed over the twin seater variant of the LCA Tejas fighter aircraft to the Indian Air Force? किसने दिया? And the organisation name is Hindustan Aeronautics Limited, HAL ने हैंड ओवर किया टू द एयर फोर्स। ठीक है, अभी तेजस मूवी वगैरह भी आई है, कंगना रनौत की <laughs> सुनने में आया है डिजास्टर हो गया है, खैर देख लेना चाहिए हम लोग को, काफी कुछ सीखने को मिलता है। ठीक है, मूवीज वगैरह में मोटिवेशन भी आपको देखिए मिलेगा। ठीक है, तो डिजास्टर हो या ब्लॉकबस्टर हो, क्या लेना देना। कुछ डिजास्टर मूवीज भी हमारे लिए काफी बेहतर होती हैं, कोई जरूरी नहीं जिसका कॉमर्शियल, आप देखा करो संजय मिश्रा की कितनी मूवीज होती हैं, तो छोटे स्मॉल लेवल पे बनेंगी लेकिन वो काफी कुछ आपको सिखा जाएंगे। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि जिसका आप देखोगे 1000 करोड़ उसी को चलो देखने जाते, पता चला कुछ ना निकला। ठीक है, वही क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए, उस लेवल पे थोड़ी ना लोगों को पठान बेहतर लगी अगर देखा जाए कंटेंट सारी चीजें, लेकिन 500-800 करोड़ है, बहुत सारे लोग बस कॉमर्शियल बेसिस पे ही जानते हैं, समझते हैं, लेकिन वही देखो जो 50 करोड़ भी वर्ल्ड वाइड कलेक्शन नहीं रहा होगा, ऑल टाइम कलेक्शन नहीं रहा होगा, लेकिन कंटेंट के मामले में खतरनाक मूवीज हैं जो आपको एक लगेगा। तुम बाढ़ वगैरह देखिए, एक क्लास की मूवीज, तो कंटेंट पे नहीं, उस पे कॉमर्शियल पे नहीं जाना चाहिए, हमें देखना चाहिए कंटेंट। तो ये सारी बातें हैं एच एल को, एच एल ने सौंपा आपके एयरफोर्स को, जो यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन है, ज्यादा नहीं हमें इसके बारे में जानना। हाँ, समय है तो आप पढ़ सकते हैं, आपके काम ही आएगा। Who are the three scientists awarded the Nobel Prize in Chemistry? देखिए पूछा जा रहा है आपसे बार बार, अभी मेडिसिन का हुआ, फिजिक्स का हुआ, अब केमिस्ट्री के भी, भी पीछे आपसे पढ़ चुके हैं, तो किसने जीता? तो यहाँ पे तो आप तुरंत हटा दोगे। देखो केमिस्ट्री में आपको तो अगर ऐसे आ जाए तो पहले तो आप तुरंत करोगे अरे अल्बर्ट आइंस्टीन साहब कहाँ गए, फिर Charles Darwin, Thomas Alva Edison, Galileo Galilei, ये सब तो भगवान है पुराने, तो इनको तो हमें बिल्कुल नहीं देखना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी Moungi G Bawendi और Max Planck, Niels Bohr and Werner Heisenberg. तो लो सही जवाब है आपका option number B, Moungi G Bawendi, फिर उसके बाद Louis E Brus and Alexei Ekimov. ठीक है, थोड़ा यहाँ पे चला गया, तो this is all about इनके बारे में है, क्या क्या इन्होंने किया। ठीक है, तो इनका mainly quantum dots properties are determined by the size and they have had a significant impact of technology particularly on QLED television and LED lamps वगैरह से रिलेटेड इन्होंने काफी कुछ रिसर्च किया और फाइनली इस काबिल हुए कि इनको सम्मानित किया गया नोबेल प्राइज से। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। Who won the gold medal in the men's javelin throw at the Hangzhou Asian Games? अगर जेवेलियन थ्रो भाला फेंकने की बात हो और गोल्ड मेडल की बात हो तो आपको अब तो आपको याद ही नहीं करना चाहिए, ठीक है ना, इसका आंसर कौन होगा, तो आपको भी उसी तरीके से हमेशा याद होना चाहिए हमारे गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा। तो इनके बारे में देखिए मीम वगैरह बना, अच्छा लगा, खाओ पियो प्रैक्टिस करो, गोल्ड जीतो और सो जाओ। ठीक है, तो यही चल रहा है इनका, हर एक इवेंट में गोल्ड मेडल जीते जा रहे जीते जा रहे हैं, तो ये अच्छी बात है। इसी तरीके से आपको भी, आपके साथ भी होना चाहिए, इस लेवल की आपकी प्रिपरेशन होनी चाहिए, इस लेवल का आपका उस पर कमांड होना चाहिए अपने टॉपिक पे, अपने सब्जेक्ट पे, जहाँ से जो क्वेश्चन पूछे ले भैया आंसर ले। ठीक है, तो आपके लिए भी ऐसा मीम बनना चाहिए, खाओ पियो हंड्रेड परसेंट आई लाओ सो जाओ <laughs> होना चाहिए नहीं, बिल्कुल। ठीक है, तो इन्होंने भी ऐसा नहीं है, ठीक है, खा पी रहे हैं, सो रहे हैं और सुबह उठ के कर देना, उसके पीछे इतनी मेहनत है। वो तो ट्रोलर्स हँसी मजाक वाले सब बना रहे हैं, तो उसके पीछे संदेश भी आपको यह जाता है कि आपकी प्रिपरेशन इस लेवल की होनी चाहिए। तो उसके पीछे घंटों घंटों कोई मेहनत ना प्रैक्टिस, सोचो कितनी प्रैक्टिस किए होंगे, कितना उनको उतना कंसंट्रेशन होगा, उस पर उतना कमांड होगा कि हाँ हमें कॉन्फिडेंस इतना है कि मैं बेहतर कर जाऊँगा, हमारी प्रिपरेशन उस लेवल की है। तो आपकी भी तैयारी प्रिपरेशन उस लेवल की होनी चाहिए कि लाऊँगा ही नाइनटी नाइन हंड्रेड से नीचे बात ही नहीं करूँगा। ठीक है, तो this is all about, वही सारी बातें हैं, कई मीटर फेंके कैसे फेंके, तब तो आपको बस नाम रखना, मीटर वगैरह नहीं पूछते, ओलंपिक वगैरह का मीटर वगैरह पूछ सकते हैं क्योंकि बड़ा इवेंट है। ठीक है, what is the currency of Iran? Iran की राजधानी तेहरान और उसकी करेंसी क्या होगी? रियाल होगी। ठीक है ना, ईरानियन रियाल। तो ये आपको ध्यान में रखना, स्टैटिक में भी कैपिटल, करेंसी और उस देश का नाम, ये तीन चीजें आपको ध्यान में रखना चाहिए, पूछ लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे प्रेसिडेंट वगैरह का नाम वगैरह तो कभी नहीं पूछेंगे। ठीक है, Iranian rial, Tehran is the current country की कैपिटल है। चलिए, अभी हाल ही में India first solar roof cycling track inaugurate किया गया है, कहां पे, ये आपको ध्यान रखना होगा क्योंकि India first roof cycling track है तो जगह वगैरह आपसे पूछ सकते हैं। फर्स्ट है तो भाई हमें रखना होगा याद, तो हैदराबाद में है, ये आप ध्यान में रखिएगा, बस इससे ज्यादा हमें इंफॉर्मेशन की जरूरत नहीं है। ठीक है, और भी कई जगह ये चीजें की जा रही हैं तो हैदराबाद ये भी नाम ठीक है, बाकी अदर्स कहाँ कहाँ पे होने वाला ये आपसे नहीं पूछा जाएगा। ठीक है, Intel India company, IT company, तो उसके अभी हाल ही में प्रेसिडेंट अपॉइंट किए गए हैं गोकुल सुब्रमण्यम, आपका बिजनेस से रिलेटेड एग्जाम है तो पूछा जा सकता कंपनी वगैरह का कौन एमडी बना, कौन सीईओ बना, कौन आपके प्रेसिडेंट बने, तो इसका एक अलग भी अपॉइंटमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं, कौन किसमें अपॉइंट किया गया, इंटरनेशनल नेशनल कौन अपॉइंट हुआ, तो इसका भी एक लिस्ट वगैरह भी आपके और थोड़ा एग्जाम नजदीक आएंगे ना तो उसको मैं वीडियो या आपको कंटेंट दे दूंगा। अब फाइनली बारी आ गई पीस प्राइज की, नोबेल पीस प्राइज, जानी मानी हस्ती, क्या है नाम इनका, नरगेस मोहम्मदी को अवार्ड दिया गया है नोबेल पीस प्राइज 2023 का। तो किस योगदान के लिए इन्होंने क्या ऐसा कर दिया कि इनको दुनिया का सबसे बड़ा सम्मान से नवाजा गया? क्या उनके कंट्रीब्यूशन टू लिटरेचर या for her fight against the oppression of women in Iran? जी हाँ, this is the right answer. काफी कार्य किया इन्होंने, जो महिलाओं को इतना प्रताड़ित दबाया जाता है समाज से, आप समझ रहे हैं मुस्लिम कंट्रीज में तो बुरा हाल ही है, तो उसके लिए इन्होंने बहुत सारे कार्य किए, कई बार जेल जाना पड़ा इनको और फाइनली दुनिया देख ही रही थी कितना बड़ा योगदान ये दे रही हैं लोगों के लिए, तो फाइनली नजर थी सबकी और इसको, इसको नवाजा गया। सैकड़ों हजारों लोग नॉमिनेट किए जाते हैं, ऐसे भी नहीं गिने चुने 10-12 लोगों में से। तो फाइनली 13 अरेस्ट, 13 बार इन्होंने गिरफ्तारी दी है, 5 conventions, convictions and cumulative prison sentence of 31 साल। समझ रहे हैं, आपको 31 दिन रख दिया जाए तो आप पागल हो जाएंगे। तो ये सारी चीजें हैं। तो ऐसे ही नहीं, संघर्ष हर एक क्षेत्र में आप देखिए यहाँ पे इन्होंने कितना बड़ा संघर्ष किया, कितना योगदान दिया, खुद को कितना एक्सप्लॉइट करवाया होगा, तो फाइनली उसका फल तो मिलना ही है। आप बस लोगों के लिए, अपने लिए कार्य करते जाओ, उसका रिटर्न आपको मिलेगा ही। तो सारी बातें यहाँ पे हैं, देख सकते हैं। स्टैटिक का भी आपको 10 दिसंबर वगैरह भी डेट वगैरह आपसे पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो ये आप, ये हैं महानुभाव जिनको दिया गया, इस सम्मान से नवाजा गया। फिर उसके बाद एक अवार्ड और काफी बड़ा है, recently Indian origin professor doctor Jyoti Gupta, जो क्या नाम है इनका, ज्योता गुप्ता, ठीक है, received the prestigious Spinoza Prize in the Netherlands. What does the Spinoza Prize represent? यानी किस क्षेत्र में दिया जाता है स्पिनोजा प्राइज जो सम्मानित की गई हैं ज्योता गुप्ता। तो अ डच कल्चरल अवार्ड है ये, ग्लोबल एनवायरमेंटल रिकॉग्निशन है, या highest honour of Dutch science, जी हाँ, highest honour in Dutch science के क्षेत्र में इनको दिया गया, जो सबसे बड़े पुरस्कारों में से एक है स्पिनोजा प्राइज। तो यही आपकी है highest honour in Dutch science. किस क्षेत्र में प्रोफेसर वगैरह हैं, environment and development in the global south at the university of Amsterdam, ठीक है, and the capital of Amsterdam.
The Hague Netherlands की कैपिटल है, ठीक है। तो यहीं पे ही आपका क्या है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी है, भी ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो ये सब आपके एग्जाम में क्वेश्चन वगैरह आ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, बाकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दिस यही है आपकी। Jyota Gupta ji, the objective of achieving a malaria free nation by which year, यानी हमारा जो ऑब्जेक्टिव रखा गया है कब तक हम मलेरिया को खत्म कर देंगे। अक्सर देखते हैं मच्छर मारते रहते हैं, बचाव करते रहते हैं, भैया इस समय मलेरिया टाइफाइड वगैरह की बीमारी भी काफी चल रही है, तो हमने पूरा लक्ष्य बना लिया है कि बहुत जल्द हम खत्म कर देंगे मलेरिया को 25, 27, 30 या 35 किस वर्ष तक। तो ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2027 तक हम पूरी तरीके से मलेरिया को उड़ाने वाले हैं अपने देश से। टीबी हो गया, पोलियो हो गया, सब भी हम, पोलियो तो ऑलमोस्ट खत्म है, टीबी को भी हम 25 तक खत्म करने के इरादे में हैं और खत्म कर देंगे। तो यहाँ पे वो सारी बातें हैं और कंप्लीट एलिमिनेशन हम 2030 तक करेंगे और मलेरिया फ्री कंट्री हम 2027 तक खत्म कर देंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें इसी बात पे, उत्तर प्रदेश से रिलेटेड बात आ गई, ठीक है। अच्छे से पढ़ेंगे, अच्छे से जानेंगे उत्तर प्रदेश के बारे में, कुछ इधर उधर नहीं कहेंगे, नहीं बुलडोजर चढ़ जाएगा घर पे, ठीक है। Uttar Pradesh has achieved full ODF plus coverage in the second phase of Swachh Bharat mission, ठीक है। How many state have achieved ODF plus status so far, यानी ओपन, ओपन डेफिकेशन है, आप देख रहे हैं ना ओडीएफ कि मुक्त शौचालय मुक्त हो गया है देश में। ऐसे कितने स्टेट हैं, अभी हाल ही में यूपी को भी उस लिस्ट में रख दिया, यानी यूपी में भी अब पूरी तरीके से शौचालय बाहर लोगों को शौच के लिए नहीं जाना पड़ता, ओडीएफ फ्री हो गया, ठीक है। तो 10, 11, 12 या 9 स्टेट, तो टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स आपके कितने हो गए हैं, 11 हो गए हैं, जी हाँ, इंक्लूडिंग उत्तर प्रदेश। यहाँ पे देख सकते हैं ना, ODF plus village is one of the one of that has sustained is open defecation free ODF status along with the implementing either solid or liquid waste management system. तो यहाँ पे डेटा वगैरह आपके सामने है, 4.4 lakh village have declared themselves ODF plus, देख रहे हैं 6 लाख गांव में से 4 लाख, लेकिन वही है कि अब यहाँ पे <laughs> वही मैं कहा कुछ ज्यादा नहीं बोलेंगे हम लोग, नहीं तो फिर बुलडोजर चलेगा। तो क्या है यहाँ पे, अब आप जाएँगे गांव की स्थिति तो पता ही है, हर चीज आप आँखों से देख रहे हैं, जो भाई जो संपर्क में है गांव से, ठीक है। जैसे भाई कुछ आप लोग इसमें से कुछ लोग, काफी लोग शहरों से ही होंगे, वो जानते ही नहीं गांव में असली में हो क्या रहा है। तो गांव में विजिट करेंगे तो आपको लगेगा ये शायद आपको कागजों में ही दिखने को मिल रहा है और सच्चाई तो कुछ और है। अभी भी 100% मुक्त नहीं हुए हैं, 4 लाख में चलो 1 लाख 1.5 लाख गांव होंगे जहां पे हर घर में शौचालय होगा, लेकिन लोग बाहर ही जा रहे हैं बाकी के गांव में, ठीक है। तो 100% कह देना ये अच्छी बात नहीं है। खैर बहुत अच्छी बात यह है कि हम सुधार कर रहे हैं, ठीक है, शौचालय भी बन रहे हैं, लोग अवॉइड भी कर रहे हैं बाहर जाना, तो ये अच्छी बात है।
तो इसी के अंतर्गत सारी चीजें हो रही हैं। The campaigning celebrated annually from 15 सितंबर से लेकर 2 अक्टूबर तक, ठीक है, जो आपके गांधी जी का जन्म है 2 अक्टूबर तक, उसी के बीच स्वच्छता अभियान वगैरह हम चलाते हैं। तो इस दिन देखा गया 11 states have been declared 100% ODF plus status, out of which UP is the largest. UP में है ही भाई 20-22 करोड़ लोग हैं। तो चलिए हमें डेटा याद रखना है और ज्यादा कुछ नहीं करना है। What is आभा? आभा क्या है? आभा क्या एक कुकिंग ऐप है, या डिजिटल हेल्थ अकाउंट है, या एक फिटनेस ट्रैकर है, या फिर आपका एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है? तो आप कहोगे सर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म होता तो हम इस पे अब तक जुड़ चुके होते, ठीक है, ये तो पक्का नहीं है, ठीक है। फिटनेस ट्रैकर होता तो सर हम पक्का ध्यान दिए होते कि कैसा क्या करना है। कुकिंग ऐप होता शायद ये मम्मी उम्मी पता बताई होती, चर्चा करती आया एक आभा ऐप। तो ये डिजिटल हेल्थ अकाउंट है, ठीक है, जिसके बारे में हमें पता नहीं है, ये पक्का डिजिटल हेल्थ अकाउंट होगा। तो right answer of the question यही होगा, डिजिटल हेल्थ अकाउंट है, जिसमें आप पूरा अपनी इंफॉर्मेशन सारी चीजें डाल सकते हैं, उससे आप एक्सेस करेंगे, जुड़ जाएँगे, डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं, ठीक ना। एक्सेसिबिलिटी इसका देख रहे हैं कि हाईलाइट्स इसमें क्या होगा, पूरा एक्सेसिबल एनी टाइम एनीवेयर, ठीक है। इसमें जब आप अपने आप को रजिस्टर कर लेंगे तो पूरी तरीके से जुड़ जाएँगे। सेंट्रलाइज हेल्थ रिकॉर्ड होगा, उसमें आपका पूरे रिपोर्ट्स वगैरह रहेंगे, जिस तरीके डिजी लॉकर वगैरह होता, कहीं भी दिखा दो कैसे क्या, कभी आप जांच वगैरह के लिए कहीं जा रहे हैं डॉक्टर से, खटाक दे दिखाया, सारी चीज उसके सामने आ गई, ठीक है। तो ये सब पूरा एक तरीके से डिजिटलाइज किया जा रहा है, बहुत अच्छी है, ठीक है ना। आपकी प्राइवेसी और सिक्योरिटी भी होगी, अपॉइंटमेंट बुकिंग करना है डॉक्टर से, यहीं पे सीधा करा लो, इधर उधर आपको लाइन में नहीं लगना है, ठीक है। टेलीमेडिसिन सर्विसेज होंगी, हेल्थ मॉनिटरिंग आपकी होती रहेगी, कहाँ स्तर पहुँचा है, बीपी वगैरह बढ़ रहा है कि नहीं, घट रहा है कि नहीं, कोई बीमारी वगैरह तो नहीं है, मेडिकेशन रिमाइंडर्स आएँगे आपके सामने, ठीक है। फिर उसके बाद health monitoring and personalise insights, माने हर एक चीज सुविधा रहेगा, तो बहुत अच्छा पहल है भी भारत सरकार का, ठीक है। तो कैसे इसमें ज्वाइन करना, तो इसका बेनिफिट्स वगैरह भी देख लीजिए, ठीक है। मान लीजिए आपके सामने एग्जाम में ऐसे आ जाएगा, out of which is not the benefit in ABHA. तो simplifies health care management, reduces paper work and administrative hassles, enhance doctor patient communication, ठीक है, डिजिटलाइज हो जाएगा, जब भी चाहो आप संपर्क कर लो, empower individual to play an active role in their health. इंसान भी थोड़ा इंटरेस्ट लेने लगेगा, नहीं तो इंसान ऐसे ही सोचता मैनुअली फॉर्म, अरे भैया का लेने देना, सब चल रहा है, भगवान की कृपा से सब ठीक चल रहा है। अब इसमें सब कम से कम पता लगता रहेगा, अलर्टनेस आपको दिखता रहेगा, भैया ये कर लो वो कर लो, ये आपका ये पाया गया, ये चीज हो सकता है, <laughs> तो आप डर जाओगे थोड़ा, तो थोड़ा केयर करोगे। जब इंसान सलाह देता है, डराता है आपको, डराता है इन द सेंस अवेयर करता है, कहा भैया पेट तो निकल रहा है, थोड़ा कम करो नहीं तो दिक्कतें आएँगी, तो आप थोड़ा लगेगा हाँ यार कुछ करना होगा, तो ये चीजें जरूरी है, ठीक है। आगे बढ़े तो यही how to create आभा, तो ये इसमें बताया गया है किस तरीके से आप अपना रजिस्ट्रेशन वगैरह कर सकते हैं, अपना ऐप से जुड़ के डाउनलोड वगैरह कर लो, जिस तरीके से आप सारे ऐप्स वगैरह एंड्रॉयड से या आईओएस से डाउनलोड करते हो, तो इसको डाउनलोड करके आप इसको एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। How many Aadhaar number can be linked to one mobile number for communication and authentication purpose? कितने नंबर लिंक कर सकते हैं? 6, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकता है। What is the theme of the World Mental Health Day in 2023? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, ठीक है, लेकिन ध्यान देना होगा क्या थीम था। वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे भी मनाया जाता है कि अपने दिमाग को आप ठीक रखिए, ज्यादा डिप्रेस मत रखिए, जो होगा देखा जाएगा, ठीक है। मेंटली फिट रहने से ही आप बेहतर कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए इंसान अलग-अलग तरीके भी अपनाता है, घूमने फिरने चला गया, गिटार बजा लिया, गाना गा लिया, गाना सुन लिया, तो ये आपके ऊपर है कैसे रहना है, लेकिन मेंटली आपको फिट होना काफी जरूरी है। तो option number C is the right answer, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी बात पे। अगला question, who is organisation the event World Food India 2023? कौन ऑर्गेनाइज किया इस बार का वर्ल्ड फूड इंडिया 2023? थोड़ा थोड़ा इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाएगा क्योंकि उतना ज्यादा हमें इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा है। And the right answer of the question option number B, ministry of food processing, food India वो है सारा उसी से रिलेटेड, तो यही लोग करते हैं। Food processing industries government of India के अंतर्गत आपका आता है। ऑब्जेक्टिव वगैरह इसका क्या है? Aims to showcase, connect and collaborate in various aspects of global food value chain including retails वगैरह, ठीक है। इसमें ही आपको बताएंगे कैसे क्या क्या किस तरीके से ध्यान रखना, सारी चीजें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। What is the main objective of Operation Ajay? Most important question. देख रहे हैं आपका चल रहा है इस समय इजराइल और आपका पैलेस्टीन के बीच, तो उसी को ही ध्यान में रखते हुए जो आपका इजराइल और पैलेस्टीन आपस में भिड़े हुए हैं, तो जो हमारे नागरिक हैं, ठीक है, जो वहां फंसे हुए हैं, जो आना चाहते हैं, उनको लग रहा है कि हमारे लिए दिक्कत हो जाएगी, तो उनको लाने के लिए जो प्रोग्राम जो भारत सरकार ने एक ऑपरेशन नाम रखा है, ऑपरेशन अजय, तो इसी के तहत लाए जाएंगे to facilitate the return of Indian citizen from Israel, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना, ऑपरेशंस वगैरह पूछ लेते हैं, तो यही है, मारामारी देखो चल ही रहा है इजराइल पैलेस्टीन में, बस हमें ध्यान में रखना है। अभी हाल ही में पैसेंजर पे पैसेंजर्स आए जा रहे हैं, 230 पैसेंजर्स लाए गए स्टार्टिंग में जब 12 अक्टूबर को शुरुआत हुई, फिर उसके बाद फिर चल रहा है सिलसिला। तो ऑपरेशन अजय हमें याद रखना है, इजराइल में जो भारतीय वहां हैं फंसे हैं उनको ले आने के लिए भारत सरकार की नीति है। When does the National Human Rights Commission NHRC of India celebrate its foundation day? कब मनाती है? 50-50, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट में नहीं रखेंगे इसको। और कब मनाती है? हर साल 12 अक्टूबर को, ठीक है, ऑन अक्टूबर 12th।
ये है सारी बातें इसके बारे में, बस हमें इतना याद रखना है 12 अक्टूबर को नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, ठीक है, क्या रिफ्लेक्ट करता है on its achievement and challenges, renewing its commitment to promoting and protecting human rights in India, ठीक है। चलिए अगला, who is the president of the International Olympic Committee? अभी हाल ही में आए थे हमारे देश में, ठीक है, मोदी जी से गले वले मिली, काफी बातें हुई, ठीक है। अगला ओलंपिक, अगला से अगला, यानी इस ट्वेंटीज वाले में नहीं थर्टीज वाले ओलंपिक में हम अभी उसका आने वाला क्वेश्चन है, इसलिए ज्यादा लीक नहीं करूंगा बात में, नहीं तो ट्वेंटीज थर्टीज में ईयर भी आपको बता देता। क्वेश्चन है आगे उससे रिलेटेड, इसलिए ज्यादा नहीं बोलूंगा। तो कौन है हेड, ये भी पूछा जा सकता है, आगे आने वाले ओलंपिक भारत करवाने वाला है, विचार में है, वो कब होगा, तो ये सब क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो प्रेसिडेंट हैं थॉमस बैक, ठीक है, ध्यान में रखिएगा, अभी इनका रिसेंटली विजिट हुआ, ओलंपिक कमेटी की मीटिंग वगैरह हुई थी ना, तो यही 141st International Olympic Committee session scheduled to held in, कहां कब हुआ, 15 अक्टूबर से 17 अक्टूबर के बीच में। तो यहाँ पे काफी बातचीत हुई, मोदी जी भी काफी प्रभावित हुए और उनको लगा कि ओलंपिक वगैरह अगर अपने देश में करवा लें तो भाई साहब फिर तो काफी मजा आ जाएगा और अपना देश भी काफी आगे बढ़ जाएगा। Which nation will host the 8 BRICS International Competition Conference? कौन सा देश होस्ट करेगा 8 BRICS International Competition Conference? The right answer of the question is option number C. क्या है ऑप्शन नंबर सी? आपका प्यारा भारत, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। तो ये इंपॉर्टेंट ब्रिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है ना, ये इंपॉर्टेंट है। New issues in competition law and policy, ये इसका थीम वगैरह है, थीम वगैरह नहीं पूछेंगे। 8 ब्रिक्स इंटरनेशनल कंपटीशन रहेगा, ठीक है, इंडिया होस्ट करेगा। जेएनयू, जेएनयू को अवार्ड दिया गया है Tanzanian president doctor Samia Suluhu Hassan and honorary doctorate. What is the Tanzanian currency? ठीक है, तो तंजानियन करेंसी ये भी पूछा जा सकता है आपके एग्जाम वगैरह में, क्योंकि थोड़ा स्टैटिक का पोर्शन तो ही आप पूरा याद कर लोगे ना, करेंसी कैपिटल वगैरह तो हर एक कंट्री का और आसानी से चाहे जो पूछा जाए आप बता लोगे। Shilling is the right answer, ठीक है। तो ये सारी बातें यहाँ पे उससे रिलेटेड दी गई हैं। In which format will cricket be played in the 2028 Olympics? आप लोग के लिए खुशखबरी, क्रिकेट के आप प्रेमी है ही हैं तो क्रिकेट को भी शामिल कर लिया गया है सैकड़ों सालों बाद ओलंपिक गेम में। पहले इसलिए नहीं किया जाता था भाई, लंबा गेम था, चाहे वनडे हो चाहे टेस्ट हो, पाँच पाँच दिन दो दो दिन थोड़ी ना आदमी लगाएगा, तो इसलिए नहीं किया गया। लेकिन अब जब से 2020 आया तो कम समय में देखो हम लोग आराम से डेढ़ घंटे एक पारी में लगता है, तो तीन घंटे ढाई घंटे तीन घंटे में पूरा हो जाता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए हमने 2020 फॉर्मेट को ऐड कर लिया है अपने ओलंपिक गेम में। तो अब आगे से आप देखेंगे ओलंपिक गेम का भी, ओलंपिक गेम में क्रिकेट का भी हम लोग एंजॉय कर पाएंगे, ठीक है। तो ये सब सारी चीजें डिसाइड हो गई। और भी कई सारे इसमें baseball, softball, flag football, फिर उसके बाद लैक्रोस, सेक्सेस एंड स्क्वैश, ये भी गेम शामिल किए गए हैं, तो इनको भी ध्यान में रखना है, नहीं तो 2020 याद करके अलग बगल हो जाओ और भी पूछ लिया जाए तो आप कहोगे अरे और भी कुछ था क्या, तो ये भी ध्यान में आपको रखना है, ठीक है। In the 2023 GHI report, Global Hunger Index report आई बच्चों, उसके लिए देखिए मैंने वीडियो वगैरह भी आपको डाल दिया था बना के। तो what is the India's ranking amongst the countries with sufficient data, Bharat की रैंकिंग क्या रही, जो फाइनली भारत ने पूरी तरीके से रिजेक्ट कर दिया, कहा भैया नहीं ये सब इधर उधर से तुम हमको नीचा दिखाने के लिए ऐसा बनाए हो, हम ऐसा हो ही नहीं सकते कि पाकिस्तान हो गया, अफगानिस्तान, श्रीलंका, बगल हमारे सारे पड़ोसी हमसे आगे, यानी हमारे यहाँ ज्यादा भूखमरी है उनके यहाँ कम है, ऐसा कैसे हो सकता है? तुम बहुत छोटे लेवल पे सर्वे वगैरह किए हो और हमको नीचा दिखा के हमारी रैंकिंग कितना दे दिए हो, 111वीं रैंकिंग दे दी है 125 देशों में, ये कौन सी बात होती? तो हमने रिजेक्ट कर दिया। खैर ये ग्लोबल लेवल पे रिपोर्ट आई है कि भारत की रैंकिंग 111वीं है, तो हमें बस फैक्ट याद रखना है, राजनीति जो यहाँ हो रहा करने दो, मानने को तैयार ही नहीं हम लोग। <laughs> खैर ठीक है, जो भी हो जैसा हो, हमें तो फैक्ट से जरूरत है जानने की, ठीक है। तो इसमें सारी चीजें देखी जाती हैं ग्लोबल लेवल पे, रीजनल और कंट्री लेवल पे। What is the current female labour force participation rate in India, क्या है ये भी थोड़ा ध्यान में रखना चाहिए, कभी कभार पूछ ले तो 37% है female labour force participation in India, ठीक है। This is the data, ध्यान में रख सकते हैं आप। Question, which year does India aspire to host the Olympic Games? जी हाँ, अभी जो ओलंपिक कमेटी के हेड आए थे यहाँ पे, तो मोदी जी ने कहा कि हम भी कराना चाहते हैं अपने यहाँ ओलंपिक गेम और पूरी तरीके से कोशिश करेंगे, इच्छा जताई है उन्होंने 2036, 2036 का ओलंपिक गेम भारत में ही हो। तो देखते हैं, अभी कई साल हैं आपके पास, 12-13 साल हैं, तो इसमें हम अभी बहुत आगे निकल जाएंगे, वो स्थिति हो जाएगा, ओलंपिक गेम भी करा लेंगे, ठीक है। तो लेकिन ओलंपिक गेम कराने में बहुत बड़े-बड़े देशों का हाल पंचर हो गया है <laughs> क्योंकि इकोनॉमी वगैरह बहुत ज़्यादा इससे इफेक्ट कर जाती है, तो सब इसके लिए हाँ नहीं भरते, बहुत बड़े डेवलप कंट्रीज भी इसके लिए हाँ नहीं भरती ओलंपिक गेम्स वगैरह के लिए। खैर मोदी जी हैं, करवा लेंगे, चीज़ें महंगी हो जाएंगी, क्या पता देश आगे बढ़ना चाहिए, हम रहें या ना रहें। चलिए, तो this is all about जो यहाँ पे चर्चा हुई। तो आईओसी सेशन हुआ ना, 141st session, जिसमें ये सब बातें रखी गई, ठीक है। The event witness the presence of several celebrities भी थे, किंग खान, शाहरुख खान, दीपिका पादुकोण, रणबीर कपूर और आलिया भट्ट वगैरह भी मौजूद थे, सेलिब्रिटीज वगैरह भी। Which two public sector enterprises were granted Navratna status? ये आपके काम की चीज है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बिजनेस से रिलेटेड क्वेश्चन वगैरह आ गए तो कंपनी से रिलेटेड, तो ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट में से एक है। कौन सी कंपनी को भी हाल ही में नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया गया, तो ध्यान में रखिएगा Ircon International Limited and R I T E S limited, ठीक है ना, ये दोनों कंपनियों को दिया गया दर्जा, ठीक है। ये है आपके लोगो वगैरह भी <laughs> एग्जाम में आपके देखिए आता है, ठीक है, तो ये भी आपके लिए जरूरी हो जाएगा। Fifteenth and sixteenth Navratna companies among central public sector enterprises, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं इसी बात पे। अगला क्वेश्चन क्या है? ओहो, static, in which state of India was doctor Avul Pakir Jainulabdeen Abdul Kalam born? पता है ना एपीजे अब्दुल कलाम जी का फुल फॉर्म, पूरा नाम इनका, ठीक है, कभी कभी यही से भी पूछ लेते थे। चलो बेटा बताओ एपीजे अब्दुल कलाम का फुल फॉर्म बचपना में। तो उनका जन्म कहाँ हुआ था पता होगा आपको, तमिलनाडु, रामेश्वरम टू राष्ट्रपति भवन, <laughs> ठीक है। तो वर्ल्ड स्टूडेंट डे भी जो मनाया जाता है ना फिफ्टींथ ऑफ OCTOBER 2023 को, इन्हीं के ही जन्मदिन के अवसर पर हम लोग क्या मनाते हैं, आपका स्टूडेंट डे, ठीक है ना। Missile man of India, eleven president of India थे, कब से कब तक, 2002 से लेके 2007 तक। ये भी आपका एग्जाम के क्वेश्चन बन जाता है, भारत के राष्ट्रपति के रूप में कब से कब तक रहे, 2002 से लेके 2007 के बीच में, ठीक है। तो इस बार इनकी नाइन्टी सेकेंड यानी बानवेवीं जन्मदिन इनका मनाया गया, तो मोदी जी ने काफी ट्रिब्यूट वगैरह दिया इनको और इनके कंट्रीब्यूशन के लिए, ठीक है। 1931 में इनका जन्म हुआ था। कई सारी किताबें वगैरह भी इनकी हैं जो आपको पढ़ना चाहिए। Which organization received the Ministry of Petroleum and Natural Gas Best Innovation in the Refinery Award? Organization है, कंपनी है, तो आपके लिए भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। The name of the organization is MRPL, ठीक है, नाम याद रखिएगा, ठीक है। तो इसका मैंगलोर, मैंगलोर, ठीक है, मैंगलोर रिफाइनरी पेट्रोकेमिकल्स लिमिटेड, ठीक है ना, इसका फुल फॉर्म है आपका एमआरपीएल का। तो इसको best innovation in refinery award from the urban ministry of petroleum and natural gas की तरफ से दिया गया है, ठीक है। तो ये सब सारी बातें हैं इसके बारे में, और आपको बस नाम याद रखना है कंपनी का। Forbes, Forbes has released the list of 100 richest people in India 2023 का। Who among the following does not place in the top 5? Top 5 में इनमें से कौन नहीं है, ठीक है। तो साइरस पूनावाला, गौतम अडानी, शिव नाडर या सावित्री जिंदल, कौन नहीं है? तो ध्यान में रखिएगा आपके साइरस पूनावाला टॉप 5 में नहीं है। तो आप टॉप 10 की आपको लिस्ट वगैरह भी दे देते हैं ना, मुके-, मुकेश अंबानी जी एक में हैं, दो पे अडानी हैं, शिव नाडर हैं, सावित्री जिंदल हैं, पांचवें पे राधा कृष्णन दामिनी हैं, छठवें पे आए हैं भाई साहब, ठीक है ना, साइरस पूनावाला। तो राइट आंसर वही हो जाएगा आपका साइरस पूनावाला, क्योंकि छठवें टॉप 5 आपसे पूछा गया, ठीक है।
तो this is all about part one, ठीक है। पार्ट वन का जो इंपॉर्टेंट अक्टूबर मंथ का करंट अफेयर और जीके से रिलेटेड क्वेश्चन, स्टैटिक के भी देखिए कुछ क्वेश्चंस इसमें थे, तो ये रहे आपके सामने जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे आने वाले एग्जाम में। तो पार्ट वन आप अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। उसके बाद इसका नहीं होगा तो पीडीएफ वगैरह भी आपको लिंक में दे दिया जाएगा, या ग्रुप में अगर आप होंगे वहां पे आसानी से आपको मिल जाएगा। पार्ट टू भी हम एक दो दिन में जल्दी ही आपको दे देंगे, तो पूरा इंपॉर्टेंट आपका अक्टूबर मंथ का करंट अफेयर तैयार हो जाएगा। उसके साथ कोर्सेज, Crash Course ऑलरेडी चल रहा है, उसको ज्वाइन कीजिए। नेक्स्ट ईयर की प्लानिंग है आपकी एग्जाम देने की, वो पूरा बैच आपका स्टार्ट हो चुका, उसको ज्वाइन कीजिए। तो कंप्लीट पैकेज है आपके पास iQuanta, जो सैकड़ों लोगों को आईआईएम पहुंचाया है, तो फिर आपके लिए भी रास्ता पूरी तरीके से तैयार है, ठीक है। बस आपको जुड़ना है, हमारा गाइडेंस, मेंटरिंग सारी चीजें रहेंगी। बस यही आपको जानना है क्या करना है क्या नहीं करना है, यही जो जान गया तो आधा सफर उसका पूरा हो गया। तो फाइनली जुड़िए हमारे साथ और चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और खुश रहिए, अच्छे से पढ़ते रहिए, रिलैक्स रहिए, जो होगा देखा जाएगा। बस वही आप मेहनत करिए, बाकी का छोड़ दीजिए। जितना आप डिजर्व करेंगे उतना आपको मिलेगा। खूब मेहनत कीजिए, खूब अच्छे नंबर लाइए, खूब अच्छे परसेंटाइल लाइए। कौन रोकेगा आपको? कोई है? कोई नहीं। हम लोग से बढ़ के क्या है, इंसान से बढ़ के क्या है? सब कुछ हम ही तो कर रहे हैं। मार्स पे हम पहुंचा रहे हैं चंद्रयान को, ठीक है, धरती के नीचे तक चले जा रहे हैं, तो सब इंसान से बढ़ के कुछ नहीं दुनिया, तो सब कुछ आप कर सकते हैं, ठीक है। बस मेहनत, मेहनत, उसके आगे सब कुछ बेकार है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care to all of you, good luck.